Hello guys, you are most welcome on A to Z motivational. आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे शादी और विवाह के बारे में। आपको आपने सुना होगा अरेंज मैरिज और लव मैरिज के बारे में। क्या आपने किसी ऐसे विवाह के बारे में भी सुना है जो पकडौआ विवाह होता है? उस पकडौआ विवाह के बारे में हम इस वीडियो में बातें करेंगे। बिहार के पकडौआ विवाह के बारे में हमने सुना है, कई ऐसे मामले सामने आए हैं जहां लड़के को जबरन किडनैप किया जाता है और फिर लड़की की मर्जी के बिना किसी भी लड़की से उसकी शादी करवा दी जाती है। भागलपुर से फिर एक ऐसा केस सामने आया है। यहाँ एक होमगार्ड जवान का पहले अपहरण किया जाता है, फिर किडनैप करके उसे 100 किलोमीटर दूर पूर्णिया ले जा ले जाया जाता है और वहाँ पर उसका पकडौआ विवाह करवा दिया जाता है। घटना नवादा के पास की है। पीड़ित होमगार्ड जवान सुमित कुमार नवगछिया थाना क्षेत्र के सकूचा का रहने वाला है। सुमित के भाई वीरेंद्र के लिखित बयान पर नवगछिया थाने में एफआईआर दर्ज कर ली गई। बताया गया है कि सुमित ने होमगार्ड जवान का प्रशिक्षण पूरा किया और सोमवार से नवगछिया थाना में उसे ज्वाइनिंग देनी थी, लेकिन इससे पहले ही उसका अपहरण हो जाता है और उसकी शादी यानी पकडौआ विवाह करवा दिया जाता है। वीरेंद्र का कहना है कि मेरा भाई सुमित अपने चचेरे भाई प्रभास कुमार के साथ बाइक से अपने मामा गौतम यादव के घर जगतपुर गया हुआ था। मामा के पास एक लाख रुपया बकाया था, जिसे लेने के लिए सुमित गया था। मामा ने रुपये के साथ दो मुर्गे भी दिए थे। सुमित ने सोचा कि घर जाकर चिकन बनाएंगे, इसलिए रास्ते में उसने बाइक रोकी। चिकन मसाला लेने के लिए वह दुकान की तरफ बढ़ने लगा। तभी स्कॉर्पियो से कुछ आदमी आए जो हथियार से लैस थे और सुमित को जबरन गाड़ी में बैठा लिया और साथ लेकर चले गए। अपहरणकर्ताओं में गोपाल यादव नाम का शख्स भी था। पूर्णिया ले जाकर सुमित की गोपाल यादव की बेटी से जबरन शादी करवा दी गई। इस दौरान सुमित और उसके चचेरे भाई के साथ मारपीट भी की गई। शादी के बाद सुमित को वे लोग बीच सड़क पर छोड़कर भाग गए। सुमित ने किसी तरह घर वालों को इसकी जानकारी दी। परिजनों ने पुलिस से मदद मांगी। फिर चार घंटे बीत जाने के बाद सुमित और उसके भाई को बरामद कर लिया गया। मामले में पुलिस ने धोबियाना के गोपाल यादव, रोहित यादव, भीली कुमार और अश्वनी कुमार को आरोपित बनाया गया। फिलहाल सभी आरोपियों की तलाश जारी है। सुमित का मेडिकल करवाया गया है। ओके गाइज, I hope जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then okay, bye bye.